और दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपके लिए माननीय सुप्रीम कोर्ट का एक बहुत ही महत्वपूर्ण निर्णय लेकर के आया हूं। दोस्तों जो कुछ मैं आज आपको बताने वाला हूं यह आप सब लोगों के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है जिनके भी मैट्रिमोनियल डिस्प्यूट चल रहे हैं और कोई पुलिस केस भी उन पर हो गया है, लाइक फोर नाइंटी एट हो गया है, थ्री हंड्रेड फोर बी का केस हो गया है या और धाराएं भी लगी हुई हैं। आज की इस वीडियो में जो केस मैं आपको बताऊंगा उसमें वो सारी धाराएं थी जो लगभग आप सभी लोगों की एफ I R में होती है, जैसे कि four ninety eight A, three twenty three, five hundred four, five hundred six, three hundred four B and three comma four dowry prohibition act. लेकिन इतनी सारी धाराएं होने के बाद भी माननीय सुप्रीम कोर्ट ने पति पक्ष को पूरी पूरी राहत दी और उनको इन सारी धाराओं से फ्री कर दिया। अब दोस्तों इस मामले में ऐसा क्या था कि माननीय सुप्रीम कोर्ट ने इतनी सारी धाराएं होने के बावजूद भी तीन सौ चार बी का मतलब होता है कि जो लड़की है उसकी मृत्यु हो गई है, उसके बावजूद भी सबको छोड़ दिया। तो ऐसा इस मामले में क्या था, ऐसे कौन से एलिमेंट्स थे? दोस्तों कोई भी जजमेंट हो ना, उसे जानने के बाद हम लोगों को सीखने को बहुत कुछ मिलता है और ये एक ऐसी फील्ड होती है लॉ की, इसमें आप हमेशा स्टूडेंट रहते हो, जितना चाहो सीख लो। तो दोस्तों आज की इस वीडियो से भी आपको उम्मीद करता हूं काफी कुछ सीखने को मिलेगा। आगे बढ़ने से पहले आपसे कहना चाहूंगा कि यदि आपने अभी तक भी हमारे चैनल को Subscribe नहीं किया है तो प्लीज Subscribe करके नोटिफिकेशन बेल पर जरूर क्लिक कर लें, ताकि जब भी फ्यूचर में इस तरह की वीडियोज मैं आप लोगों के लिए लेकर के आऊं तो उसकी जानकारी सबसे पहले और निरंतर आपको मिलती रहे। तो चलिए दोस्तों मामले को समझते हैं। दोस्तों दोनों पक्षकारों की इस मामले में दो हज़ार पंद्रह में शादी हुई थी और दोस्तों ये आरोप था कि पति, देवर, ननद और सास डाउरी के लिए उसको परेशान करते हैं, डाउरी की उससे डिमांड करते हैं, कार की डिमांड करते हैं, दस लाख रुपए उससे मांगे जाते हैं। दोस्तों जो एफ I R है ये पत्नी के पिताजी के द्वारा दर्ज कराई गई थी। उन्होंने बताया कि ये सारे लोग मिलकर के उसको पीटने लगे, उसको धमकाने लगे और डिमांड पूरी ना होने पर घटना के कुछ ही दिन पहले भी उन्होंने उसको बुरी तरह से बेरहमी से पीटा था। उसने इन सब चीजों को देखते हुए, यानी लड़की के पिताजी ने दो लाख सत्तर हजार रुपए कैश भी अपनी बिजनेस अर्निंग में से उनको दिया था, लेकिन उसके बाद फिर वो लोग कार की डिमांड करने लगे। चौबीस सात दो हजार अठारह को करीबन आठ बजे उनकी बेटी के गले में फंदा लगा करके उसको मार दिया गया और उसको ऊपर टांग दिया गया। वह सूचना मिलने पर अपने बेटे के साथ घटनास्थल पर पहुंचे और उन्होंने जब ये दृश्य देखा और अपनी बेटी को इस स्थिति में देखा तो वह हैरान हो गए। इसके बाद दोस्तों उन्होंने उक्त एफ I R दर्ज करवाई थी। अब दोस्तों ये लोग हाई कोर्ट में क्वेश्चन के लिए गए थे, लेकिन हाई कोर्ट ने यह कहा कि आप सब लोग लोअर कोर्ट के सामने सरेंडर कीजिए और वहां से बेल लीजिए। अब दोस्तों लोअर कोर्ट के सामने सरेंडर करने का मतलब है कि आपको अरेस्ट होना पड़ेगा, क्योंकि तीन सौ चार बी में लोअर कोर्ट आपको बेल नहीं देगी। तो इसलिए दोस्तों ये लोग आए अब माननीय सुप्रीम कोर्ट में। अब दोस्तों पूरे मामले को देखा गया और ये तथ्य निकल के आए कि जो देवर है वो आई सी आई सी आई बैंक में जॉब करता है दूसरे प्लेस पर, जो कि घटनास्थल से लगभग चालीस किलोमीटर की दूरी पर है।
और उसने बताया कि उस दिन, घटना वाले दिन, वो जो है अपने बैंक में था शाम को लगभग छह बज के पच्चीस मिनट तक, और जो उसकी माताजी हैं यानी लड़की की जो सास है वो भी उसके साथ उसी प्लेस पर रहती हैं। और उसने साथ ही एस एस पी महोदय को एक लेटर भी दिया कि उसके जो बैंक की सी सी टी वी फुटेज है वो निकाली जाए और उसकी जो कॉल डिटेल्स हैं वो भी निकाली जाए। और साथ ही कोर्ट को यह भी बताया गया कि जो लड़की थी वो पूरी तरह से डिप्रेशन में थी और उसका ट्रीटमेंट भी चल रहा था। आरोपियों पर कोई भी स्पेसिफिक एलिगेशन नहीं है, उसके बावजूद चीफ जुडिशियल मजिस्ट्रेट साहब ने मामले का संज्ञान ले लिया यानी cognizance ले लिया। अब दोस्तों जो दूसरी पार्टी का तरफ से काउंसिल थे उन्होंने इन सारी चीजों का विरोध किया और कहा कि इनका मामला क्वैश नहीं होना चाहिए। माननीय सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि भाई वो व्यक्ति जो है वो बैंक में था, उसने इसकी सूचना एस एस पी महोदय को भी दी थी और बैंक मैनेजर ने भी एंडोर्समेंट दिया है कि भाई सुबह से लेकर शाम को छह बज के पच्चीस मिनट तक तो वो अपने ऑफिस में ही था। इसके साथ साथ कोई स्पेसिफिक एलिगेशन भी किसी के ऊपर नहीं है। तो ऐसे केस में माननीय सुप्रीम कोर्ट ने हाई कोर्ट के ऑर्डर को सेटिस्फाइड कर दिया एवं chargesheet को और सी जे एम महोदय का जो ऑर्डर था उसको क्वैश कर दिया। तो दोस्तों यह है पूरा मामला। ऐसे ही आपके मामले भी होते हैं, तो केवल बड़ी धाराएं देख के घबराना नहीं है, समझना है कि उसमें हमारे फेवर की चीज़ क्या है और उस चीज़ के आधार पे आपको आगे बढ़ना है, आपको रिलीफ मिल जाता है। सोचिए कितना बड़ा मामला होता है तीन सौ चार बी का, फिर भी रिलीफ मिल गया। दोस्तों आप लोगों की हेल्प के लिए जजमेंट का लिंक इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में आप लोगों को मिल जाएगा, वहां जाकर के पूरे जजमेंट को आप पढ़ सकते हैं, कॉपी और डाउनलोड कर सकते हैं। नेक्स्ट वीडियो में नई लीगल जानकारी के साथ मैं आपसे फिर मिलता हूं, तब तक के लिए good bye and thank you for watching, take care.